हेलो साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे गाजर का जूस, जो हमारे शरीर को स्वस्थ रखता है और हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इस जूस का सेवन करना बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें मौजूद सभी प्रकार के पोषक तत्व हीमोग्लोबिन बढ़ाने के साथ साथ पेट और आंखों और त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। जूस को सुबह ही पीना चाहिए, क्योंकि सुबह के समय पीने से ये हमारे शरीर को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो चलिए आइए बनाते हैं गाजर का जूस। जूस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार बड़ी गाजर ली है, एक चुकंदर लिया है, पांच दाने मैंने आंवले के लिए हैं और थोड़ा धनिया लिया है और थोड़ा पुदीना लिया है। ये पुदीना की खास बात यह है कि ये देवभूमि उत्तराखंड का पुदीना है। ये मैं अपने गांव से लेके आई थी और यहाँ पे मैंने अपने गमले में लगा रखा है। तो मुझे जब भी पुदीने की ज़रूरत होती है तो मैं फ़्रेश फ्रेश अपने गमले से इस पुदीने का यूज़ करती हूँ। इस पुदीने की खुशबू इतनी अच्छी और स्वाद भी बहुत अच्छा है। इतना गाजर और चुकंदर आंवला अगर सैलेड में दे दिया जाए तो किसी से भी नहीं खाया जाता, तो इसलिए हम इसको जूस के रूप में इसका सेवन करते हैं। ये क्वांटिटी मैंने दो ग्लास जूस के हिसाब से ली हुई है। मैंने इन्हें छीलने से पहले एक बार धो लिया है, छीलने के बाद भी मैं इसे एक बार धो दूंगी। गाजर में कई प्रकार के विटामिन्स होते हैं। गाजर से शरीर में खून बनता है, कब्ज़ की समस्या खत्म होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है और कैंसर पर नियंत्रण रखने में उपयोगी है। गाजर से बालों, आंखों और त्वचा के स्वास्थ्य में सुधार आता है और चेहरे में निखार लाता है। चुकंदर में आयरन, सोडियम, कैल्शियम और कई पोषक तत्व और कई विटामिन्स होते हैं जो हमारे हीमोग्लोबिन बढ़ाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, स्किन का ख्याल रखता है, चेहरे में निखार लेकर आता है। आंवला, आंवले के तो क्या ही कहें, ये तो गुणों का भंडार है। इससे हमें शरीर में, हमारी आंखों में, हमारे बालों में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। आंवले में कई प्रकार के विटामिन्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होता है और फाइबर भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। यह चेहरे से दाग धब्बे दूर करता है और त्वचा को जवां बनाए रखने में मदद करता है। सफ़ेद बालों को काला करने में काफ़ी कारगर है। आंखों की रोशनी बढ़ाने में भी काफ़ी मदद करता है। कहा जाता है कि आंखों की रोशनी के लिए, इसके ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदों के लिए हमें इसे सुबह खाली पेट एक आंवला हमें खाना चाहिए, लेकिन वैसे एक आंवला नहीं खाया जाता हमसे, तो इसलिए हम इसका जूस बना के ज़्यादा से ज़्यादा आंवले का सेवन हम कर सकते हैं। आंवले को इस तरीके से पीसेस में कट कर लेंगे। चुकंदर को भी इस तरीके से थोड़ा कट कर लेंगे। गाजर जो ज़्यादा मोटी है उसको भी हम इस तरीके से दो हाफ में काट लेंगे।
अब हम सबका जूस निकालेंगे। तैयार है गाजर चुकंदर आंवले का जूस, जो हमारे पूरे शरीर का ख्याल रखेगा। तो आप भी बनाइए और इस जूस के रिगार्डिंग कुछ अगर सुझाव है तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स पर लिखकर मेरे साथ शेयर करें। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो जल्दी मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, और यूं ही देते रहिए अपना प्यार और सम्मान।